जय हिंद, welcome back to Vijaypath education Palampur. एक, एक बार आप सभी का हार्दिक स्वागत है। तो आज हिमाचल प्रदेश स्कूल शिक्षा बोर्ड धर्मशाला के द्वारा दो पेपर कंडक्ट करवाए गए, जिसमें से पहला मॉर्निंग शिफ्ट का आपका एग्जाम था एचपी टेट आर्ट्स का, और अभी इवनिंग के सेशन में मेडिकल का एग्जाम कंडक्ट करवाया गया है, तो उसका जीके का सेक्शन हम सॉल्व करने वाले हैं। तो आई होप आप सभी का एग्जाम काफी अच्छा गया है। जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं। 121 क्वेश्चन यहाँ पे मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रहा हूँ। पूरे जीके के 30 क्वेश्चन की आंसर की मैं फटाफट आपके साथ यहाँ पे शेयर करने जा रहा हूँ। जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं, वीडियो को शेयर आप जरूर करें। देखिए 121 क्वेश्चन क्या दिया गया था, निम्न में से किसे प्राचीन काल में धारगिरी के नाम से जो है वो जाना जाता था? तो नूरपुर को जो है वो जाना जाता था। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर रहेगा। ऑप्शन सी को आप टिक कर लीजिएगा। नेक्स्ट 122 क्वेश्चन था, हरिपुर हरिचंद द्वारा गुलेर राज्य की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो हिस्ट्री से रिलेटेड हिमाचल हिस्ट्री का इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था और इसका राइट आंसर था 1405 ईस्वी में। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही आंसर है। हरिचंद के द्वारा गुलेर राज्य की स्थापना 1405 ईस्वी में की गई थी। नेक्स्ट है, वीरसेन ने किस राज्य की स्थापना की थी? तो वीरसेन के द्वारा जो है वो सुकेत राज्य की स्थापना की गई थी। ऑप्शन ए जो है वो बिल्कुल सही आंसर इसका रहेगा। सीरीज सी को हम डिस्कस कर रहे हैं, जल्दी से आप हमारे साथ जुड़ जाएं, अपने आंसर की को क्रॉस चेक करें कितने क्वेश्चन आपके जीके के 30 में से बिल्कुल सही जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन था, महाभारत काल के दौरान Kangra को किस नाम से जाना जाता था? तो Kangra को त्रिगत के नाम से हम जानते हैं। ऑप्शन बी बिल्कुल सही आंसर रहेगा। 125 क्वेश्चन, हिमाचल के किस नदी को कालिंदी के नाम से जानते हैं? तो कालिंदी के नाम से जो है वो जाना जाता है यमुना नदी को, सूर्य भगवान को ये समर्पित है। ऑप्शन बी जो है वो बिल्कुल इसका राइट ऑप्शन रहेगा। नेक्स्ट है, चंबा राज्य की स्थापना कब हुई थी? तो चंबा राज्य की स्थापना जो है वो 550 ईस्वी पूर्व में जो है वो राजा मारू के द्वारा की गई थी और 920 में साहिल बर्मन के द्वारा इसको जो है वो फिर से नए सिरे से स्थापित किया गया था। तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर रहेगा, 550 ईसा पूर्व। नेक्स्ट है 127 महमूद गजनबी ने किस वर्ष Kangra पर आक्रमण किया था? मोस्ट कॉमन सा क्वेश्चन है ये, और 1009 ईसा पूर्व में ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। Kangra के किले के ऊपर जो है वो आक्रमण किया गया था। नेक्स्ट 128 क्वेश्चन, बिलासपुर रियासत का हिमाचल प्रदेश में कब विलय किया गया? तो बिलासपुर जो है वो पांचवा जिला जो है वो हिमाचल प्रदेश का बना था 1 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल राइट आंसर रहेगा। 128 का ऑप्शन ए जो है वो जुलाई 1954 बिल्कुल राइट आंसर है। नेक्स्ट 129, पूर्वी पंजाब सरकार का मुख्यालय शिमला में कब तक था? तो इनका जो मुख्यालय रहा था वो था 1966 तक। उसके बाद इसको विशाल हिमाचल में जो है वो कन्वर्ट किया गया था। तो 1966 ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद द्वारा हिमाचल राज्य कानून कब पास किया गया था? तो संसद ने जो पास किया है वो किया है दिसंबर 1970 में और 1971 में इसको पूर्ण राज्य का दर्जा मिला था। तो ये आप ध्यान रखें, ऑप्शन डी इसका राइट आंसर रहेगा। नेक्स्ट है, द्रविड़ मुन्नेत्र कड़कम की स्थापना जो है वो किस वर्ष की गई थी? 131 क्वेश्चन है, इसकी स्थापना की गई थी 1949 में, 17 सितंबर 1949 को इसकी स्थापना की गई थी। तो then option A is the right answer. Next है, वर्ल्ड लेवल के जीके के क्वेश्चन आपके पूछे गए थे, काफी हार्ड लेवल का आपका एग्जाम था ये जीके के सेक्शन से भी। कॉम कौन का संबंध जो है वो किससे है? तो सोवियत यूनियन से है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। कॉम कौन जो है एसोसिएट करता है किससे? एस यू से, सोवियत यूनियन से। Option C is the right answer. Next 133 question, किस संवैधानिक संशोधन द्वारा प्रीवी पर्स की समाप्ति की गई थी? तो प्रीवी पर्स की जो है वो, अ, स्थ-, उसको जो समाप्त किया गया था वो 26वां सं-, संवैधानिक संशोधन था, कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था twenty six. Then option A is the right answer. Next 134 question, गैर कांग्रेसवाद का प्रस्ताव किसने रखा और उस पर किसने जोर दिया था? तो राम मनोहर लोहिया, ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है 135 क्वेश्चन, राज्य पुनर्गठन अधिनियम कब लागू किया गया था? तो इसका 135 क्वेश्चन जो है इसका राइट आंसर रहेगा 1 नवंबर 1956 को जो है वो राज्य पुनर्गठन अधिनियम जो है वो लागू किया गया था। Then option A is the right option. 136, राष्ट्रीय मोर्चा के गठबंधन में कितने राजनीतिक दल शामिल हुए? तो टोटल जो है वो वर्तमान में टोटल जो है वो 6 राजनीतिक दल जो है वो शामिल हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर रहेगा। हैदराबाद रियासत का कब भारत में विलय हुआ, यानी कि हैदराबाद की जो रियासत थी उसको कब इंडिया में जो है वो मर्ज किया गया? 137 क्वेश्चन है, सितंबर 1948 में। Option D is the right answer. इसमें, अ, 1948 में जो है सितंबर में इसको जो है वो किसमें इंडिया में मर्ज किया गया था। नेक्स्ट 138 क्वेश्चन है, भारत में कम्युनिस्ट पार्टी की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो कम्युनिटी, अ, इसकी जो स्थापना है वो हुई थी 1925 में, 1925 में उसकी स्थापना हुई थी, लेकिन उसको 24 में जो है वो स्टार्ट कर दिया था। इस क्वेश्चन में हल्का सा डाउट है, बेसिकली डिपेंड करता है ऑफिशियल आंसर की के ऊपर। मेरे अकॉर्डिंग 1925 आपका एक्यूरेट आंसर, लेकिन मेजोरिटी के अकॉर्डिंग सबसे क्लोज आंसर आपका ऑप्शन बी ही है, तो आप इसको टिक कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूरोपियन संघ की स्थापना किस वर्ष हुई थी? तो एस्टेब्लिशमेंट के क्वेश्चन काफी पूछे गए थे आपसे, तो इसकी स्थापना हुई थी 1993 में, 1993 में तो ऑप्शन नहीं दिया गया था, तो आपका none of these option D इसका राइट आंसर था। नेक्स्ट है उन्नीस सौ छिया-, अ, अठारह सौ छियासी में किस देश ने अमेरिका को स्टैचू ऑफ लिबर्टी उपहार में दिया था? तो ये दिया गया था फ्रांस के द्वारा, ऑप्शन ए। बिल्कुल काफी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री जो है वो स्टैचू ऑफ लिबर्टी की रही है, आप उसको जरूर एक बार रीड करें, फ्रांस इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, दुनिया में सबसे महँगा खून किस जीव का होता है? देखिए मेडिकल साइंस का एक क्वेश्चन जीके की फॉर्म में आपसे पूछा गया, तो क्रैब का यानी कि केकड़े का खून जो सबसे महँगा बिकता है, ऑप्शन डी इसका सही आंसर है। 142 क्वेश्चन, सर्वप्रथम गेहूँ की फसल किस देश में उगाई गई थी? तो गेहूं की फसल जो है वो उगाई गई थी कहां पे? तुर्की में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट 143, लाल नदी किस देश में बहती है? तो लाल नदी जो है 143 का राइट आंसर रहेगा वियतनाम। लाल नदी कहां बहती है? वियतनाम में। ऑप्शन सी राइट आंसर है। कौन सा वृक्ष है जिसको काटने पर वो बच्चों की तरह आवाज करता है? तो मिट्रिक ट्री के नाम से हम उसको जानते हैं। Option A is the right answer. Then 145 question, कौन सा ऐसा जीव है जो लगातार तीन साल तक सो सकता है? वो है समुद्री घेंगा हम जिसको कहते हैं, सी स्नेक्स उसको हम बोल सकते हैं। तो ऑप्शन डी इसका भी राइट आंसर है। नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, भारतीय मुद्रा का नाम रुपया किसके द्वारा रखा गया था? रुपया किसके द्वारा रखा गया था? तो शेर शाह सूरी, ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, जियो और जीने दो का नारा किसके द्वारा दिया गया था? महावीर स्वामी का ये फेमस नारा है, ऑप्शन सी इसका सही आंसर है। नेक्स्ट 148, किस देश में प्लास्टिक के नोट चलते हैं? तो अभी हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के द्वारा जो है वो प्लास्टिक के नोट जो हैं वो चलाए गए हैं, ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट, किस पेड़ के नीचे सोने से इंसान मर सकता है? तो देखिए सभी पेड़ों के नीचे जो है वो नहीं सोना चाहिए, आप सभी जानते हैं। टेंथ क्लास नाइन्थ क्लास का कॉमन सा क्वेश्चन है कि पेड़ क्या करते हैं, उनके फोटोसिंथेसिस का जब प्रोसेस नहीं होता है तो शाम को कार्बन डाइऑक्साइड वो है रिलीज करते हैं पीपल को छोड़ के, क्योंकि सबसे ज़्यादा ऑक्सीजन प्रोड्यूस करता है। तो देखिए केला, आम या फिर पीपल तो ऑप्शन में नहीं है, लेकिन जब नीम की बात की जाती है तो नीम एक ऐसा पेड़ है जहां पे वो एक ठंडक जो है वो रिलीज करता है, जिसकी वजह से सांप जो है वो उसके आसपास जो है वो आते हैं। तो सांपों का गढ़ जो है वो नीम के पेड़ को कहा जाता है, इस वजह से नीम के पेड़ के नीचे कभी नहीं सोना चाहिए। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। लास्ट क्वेश्चन था आपका जीके के सेक्शन का और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सास बहू मंदिर कहां पर स्थित है? तो सास बहू मंदिर जो है ये आपका स्थित है उदयपुर में, राजस्थान में। एमपी में भी स्थित है, लेकिन एमपी का कोई ऑप्शन नहीं था, तो उदयपुर में आपका ये मंदिर स्थित है। Then option A is the right answer. I hope आपको जितने भी क्वेश्चन कराए गए आपके सभी के आंसर जो हैं वो बिल्कुल सही हो। वीडियो के साथ आप बने रहें, जल्दी ही इसका मेडिकल टैट का मैं नेक्स्ट एक पार्ट आपके सामने लेके आऊंगा। वीडियो के साथ बने रहें, वीडियो को लाइक जरूर करें, शेयर करें और कमेंट करें कि आपके कितने नंबर जो हैं वो जीके के सेक्शन के बने हैं। जल्दी ही नेक्स्ट क्लास के साथ मैं आपसे मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।